कैसे हैं आप सब लोग मैंने मिस अर्विन दरोरा आप मुझे देख रहे हैं मेड़ी चैमिस्टी चैनल पर फाइनली हम लोग फोकस कर रहे हैं एम्स 2018 एक्जाम पर विच इस बिगिस एक्जाम इन मेडिकल लाइन और इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं जिसमें आप लोगों क्य क्या दे रहा हूं केमिस्टी पॉंट व्यू से एसर्शन और रीजन के क्वेशन अप्लोड कर रहा हूं डेली वीडियो अप्लोड कर रहा हूं आप लोगों ने देख लिए होंगे अगर अभी तक भी नहीं देखे हैं तो डिस्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस का लिक के बहुत सारे वीडियो शेप्टर वाइस मिल जाएंगे आप एक बार चैनल को विजिट करें आपको बहुत सारे वीडियो से एमस के पॉंट इव्यू से मिलेंगे जनल नौलिज के वीडियो नंबर टू है यह फड़ाफट से जानते हैं आपको वीडियो का फाइदा कैसे मिलेगा आपको अगर मैक्सम बेनिफिट उठाना है तो सबसे पहले आपको क्या करना है वीडियो को पोस्ट करना है खुच से आंसर को लोग करना है उसके बाद मेर अगरे बाद देखने हैं वीडियो करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि अब मेरे सारे वीडियो लेक्चर्ज इंडिया जाजिस लर्निंग अप अनक एड्मी आप पर भी अवलेबल है जिसको आप गूगल प्लेस्टों से डाउनलोड कर सकते हैं औ और इसका इस प्रोफाइल का अनक एड्मी मेरी प्रोफाइल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बोक्स में दे दिया है जिसको क्लिक करके आप मेरी प्रोफाइल को सीधे सर्च कर सकते हैं आप यूस कर रहे हैं तो बहुत अच्छा है आप इस चीज को अपने जूनियस को भी पास ओन कर सकते हैं guys what does the term IRBM IRBM stands for interesting question फड़ फड़ से अपना answer लोग कीजिए फिर मापको बताता हूँ actually IRBM का full form क्या होता है that is the answer of this question is 4 अगर आपने 4 लगा है तो बिल्गुल सही है intermediate range ballistic missiles question number 3 now the third question is so चली गाइश फड़ फड़ से third question को देखते हैं now the third question is the first chief justice of India was आपको फड़ा फड़ से answer लोग करना है फिर मैं आपको बताता हूँ finally इसका answer बनेगा third that is Harilal Kania ये इसका answer होगा fourth question की तरफ move करते है now the fourth question is the hall of nations is located आपको बताना है hall of nations कहां located है इंडिया में answer of this question is New Delhi quite easy question third number answer है इसका fifth question की तरफ move करते है now the fifth question is the royal flying doctor service is in आपको बताना है royal flying doctor service ये कौन सी country में है interesting question फड़ा फड़ से answer बताएं फिर मैं इसका answer बताता हूँ actually मैं इसका answer बनेगा Australia third answer है अगर आपने ऐस्टेलिया लगा है तो आप बिलकुल सही है sixth question की तरफ move करते है now the sixth question is the person who served as the president of India twice pose आपको बताना है हमारे यहां कौन से president ऐसे थे जिन्होंने दो बार दो बार राश्टपती पत संभाला six question का answer क्या होगा फड़ा फड़ से बताएं फिर मैं इस का answer बताता हूँ actual में six question का question का answer बनेगा doctor Rajendra Prasad दो बार राश्टपती बने थे seventh question की तरफ चलते है first surface to surface missile test fired in India as long as range is आपको बताना है surface से surface missile कोन सी थी first हमारी इंडिया की ठीक है longest range पर fire करने वाली answer of this question is पृत्वी अगर आपने पृत्वी लगाया था आप बिलकुल सही है eighth question first artificial satellite to go around the earth wars आपको यह बताना है artificial satellite पहला कौन सा था जो की earth के around गया था तो इसका answer क्या है answer this question is first that is Sputnik first या Sputnik first कहेंगे इसको first answer है इसका ठीक है eighth question हो गया now the ninth question कहता है National Inland Navigation Institute Nini is situated in ये question बहुत बार पूछा गया है बताए जरह इसका answer क्या होगा Nini कहां situated है इंडिया में that is Patna Patna में है अगर आपने ninth का first answer दिया तो बिलकुल सही है now the last question that is heavy water project and fertilizer water Pradip are famous industries of आपको बताना है heavy water जो project है जिसको तल्चर भी कहता है और fertilizer plant प्रदी कहां पर है कहां पर situated है 10th question का answer बताए फिर में आपको इसका answer बताता हूँ actual में इसका answer बनेगा odisa अगर आपने odisa लगाया तो आप बिलकुल सही है तो ये हुए मेरी तरफ से 10 GK के question I hope आप लोगो को अच्छा लगा होगा और अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप चार छोटे-छोटे से काम हमारे लिए करिए प्लीज मैं request करूँगा आपसे first of all तो चैनल को subscribe करिए और bell icon के button को दबाना मत भूलेगा ताकि notification आपको समय से मिल सके शेर कीजिए इन वीडियोस को अगर आपको थोड़ा बहुत भी सीखने हो समझने को मिला आप शेर जरूर करो नीडी स्टूडेंट्स को जितना जादा आप शेर करोगे उत्तरा ही जादा हमारी टीम enthusiastically आपके लिए question को choose करके वीडियोस बनाती रहेगी साथ ही साथ वीडियोस को like कीजिए एक question भी सीखने को मिला है तो please like तो बनता है ना और साथ ही साथ comment section में अपने marks लिखना मत भूलेगा thank you so much guys अगली वीडियो मिलते हैं thank you so much thanks a lot subscribe करना मत भूलेगा guys thank you thanks a lot